नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल ratinfoways में। दोस्तों कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए जानकारी लेकर आई हूँ Pune Ajni AC superfast express train के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन बटन पर क्लिक ज़रूर करें। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी कोई पसंद की वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। दोस्तों, यह ट्रेन Pune Junction से अजनी तक चलती है। इस ट्रेन का नंबर है बाईस एक सौ तेईस। ये ट्रेन चौदह घंटे में अपनी दूरी कवर करती है। टोटल दूरी जो ये ट्रेन कवर करती है वो है आठ सौ सत्तासी किलोमीटर और इस ट्रेन की एवरेज स्पीड है तिरसठ किलोमीटर पर आवर और इसके तकरीबन ग्यारह स्टेशन हैं। ये ट्रेन हफ्ते में सिर्फ एक ही दिन चलती है, शुक्रवार के दिन। अब बात करते हैं इसके टिकट किराए की। इसमें first AC, second AC, third AC के डिब्बे अवेलेबल हैं। फर्स्ट एसी का किराया है उनतीस सौ पैंतालीस रुपये, सेकंड एसी का किराया है सत्रह सौ पैंतीस रुपये, थर्ड एसी का किराया है बारह सौ पंद्रह रुपये। दोस्तों एक बार फिर भी आप किसी भी रेलवे की वेबसाइट पर जाकर इसका टिकट किराया ज़रूर कंफर्म कर लें। चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं इसके टाइम टेबल और इसके स्टेशनों के बारे में। यह ट्रेन Pune Junction से हर शुक्रवार को दोपहर के तीन बजकर पंद्रह मिनट पर चार या छः नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है। अगला इसका स्टेशन आता है Daund Junction, जहां पर यह शाम के चार बजकर बीस मिनट पर पहुंचती है और पंद्रह मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है कोपरगांव, जहां पर यह शाम के सात बजकर तैंतीस मिनट पर पहुंचती है और दो मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है Manmad Junction, जहां पर यह रात के आठ बजकर तीस मिनट पर पहुंचती है और पाँच मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है Bhusaval Junction, जहां पर यह रात के दस बजकर चालीस मिनट पर पहुंचती है और इसका यहां पर पाँच मिनट का स्टॉप है। अगला इसका स्टेशन आता है दोस्तों नंदूरा, जहां पर यह रात के ग्यारह बजकर चौवन मिनट पर पहुंचती है और एक मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है अकोला जंक्शन, जहां पर यह रात के बारह बजकर पचास मिनट पर पहुंचती है और पाँच मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है Badnera Junction, जहां पर यह रात के दो बजकर सत्ताईस मिनट पर पहुंचती है और तीन मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है Dhamangaon, जहां पर यह रात के तीन बजकर दो मिनट पर पहुंचती है और एक मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है Wardha Junction, जहां पर यह रात के तीन बजकर चालीस मिनट पर पहुंचती है और इसका यहां पर तीन मिनट का स्टॉप है। इसके बाद ये अपने आखिरी स्टेशन अजनी पर पहुंचती है सुबह के पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर और तीन नंबर प्लेटफॉर्म पर जाकर अपनी यात्रा समाप्त कर लेती है। इसी के साथ इस ट्रेन की वीडियो की जानकारी समाप्त होती है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और सुरक्षित रहें।